Hello my lovely viewers, welcome back to my channel Vinayak cooking and craft. तो अभी बारिश का सीज़न चल रहा है और बारिश में सबसे मज़ा क्या आता है, बारिश में बैठ के और जब आप पकौड़े खाते हैं। तो इसलिए मैंने आज आपके लिए बिल्कुल बम्पर पकौड़े की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज मैं आपके साथ mirchi ke pakode बनाने वाली हूँ। ये पकौड़े थोड़े अलग तरीके से बना रही हूँ। ये पकौड़े बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो आप इन्हें सॉस या ग्रीन चटनी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं। वीडियो को फुल वॉच करिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर न्यू हैं तो ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हैं तो thank you so much. वैसे आप आई बटन पे क्लिक करके और भी स्नैक्स की रेसिपी देख सकते हैं। mirchi ke pakode बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट चाहिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मोटी वाली हरी मिर्च ले ली है, एक कप बेसन है, दो प्याज बिल्कुल बारीक कटा हुआ, और इन्हें तलने के लिए यानी फ्राई करने के लिए ऑयल, तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। इसके अलावा हाफ टेबल स्पून हल्दी powder, one table spoon अमचूर पाउडर या फिर अचार का मसाला भी आप ले सकते हैं। दो हरी मिर्च बारीक कट करके नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे, और हींग पाउडर और बॉईल किए हुए आलू डेढ़ कप। और इसके अलावा मैंने यहाँ पे हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट तैयार किया है। तो चलिए अब बनाते हैं आ, हरी मिर्च के पकौड़े। तो सबसे पहले ये मिर्च को बीच से कट करके उसके अंदर से बीज हम निकाल लेंगे और ये जो आलू है इसे अच्छे तरीके से हम मैश कर लेंगे। तो आलू को मैंने एक बड़े से थाली में निकाल लिया है और अच्छे तरीके से मैश कर दिया है। आप चाहें तो इन्हें ग्रेटर से ग्रेड भी कर सकते हैं। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो आलू को अच्छे से मैश करके हरी मिर्च और प्याज, अमचूर पाउडर, नमक मैंने डाल दिया है। अच्छे से इन्हें मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ग्लव्स पहन लिया है और ताकि मिर्ची भी हाथ में ना लगे, और ये थोड़ा गर्म भी है तो गर्म भी हाथ में नहीं लगे। अच्छे से इसे तैयार कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। तो आपका ये मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है स्टफिंग के लिए आलू वाला। अब हम क्या करेंगे कि ये जो हरी मिर्च है इसे हम हल्का इस तरीके से कट लगाएंगे और इसके अंदर से बीज को बाहर निकालना है। तो देखिए आप ग्लव्स यूज़ कर सकते हैं ताकि हाथों में ये मिर्ची न लगे। तो चलिए अंदर का बीज निकाल देते हैं। तो देखिए सारे मिर्च के अंदर से बीज मैंने निकाल लिया है। अब जो हमने ये मसाले तैयार किए हैं आलू वाले, इसे हमें इसके अंदर अच्छे से स्टफ़ करना है, यानी कि भर लेना है। तो देखिए अच्छे तरीके से पूरा मैंने स्टफ़ कर लिया है। अब आपको क्या करना है, एक काम और करना है। अब हम मिर्ची के ऊपर से भी आलू लगाएंगे, यानी आलू वाला मसाला लगाएंगे ताकि ये खूब मोटे मोटे हो जाएंगे।
देखिए इस तरीके का इस मिर्ची को आपको तैयार कर लेना। आप देखिए मोटी हो गई। अब इसे आप एक जगह रखते जाइए। उसके बाद हम इसे बेसन के घोल में लपेट के तब फ्राई करेंगे। तो देखिए मिर्ची बिल्कुल रेडी है इस तरीके से। अब हम बेसन को तैयार करेंगे। तो इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी, नमक आपको डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो देखिए बेसन में हल्दी, नमक और हींग पाउडर मैंने डाल दिया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसका घोल तैयार करेंगे। घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा या बहुत पतला नहीं करना है, थोड़ा गाढ़ा ही रहेगा, बहुत पतला नहीं करना है आपको। ये घोल ऐसा होना चाहिए कि ये जो आपका पकौड़ा आप बना रहे हैं तो मिर्ची के ऊपर जो मसाला है उसके ऊपर अच्छे तरीके से इसकी एक लेयर चढ़ जाए। तो देखिए ये बैटर तैयार है, बिल्कुल इस तरीके का बैटर होना चाहिए। और यहाँ पे मैंने ऑयल रख दिया, ऑयल गर्म हो गया है। तो अब चलिए पकौड़े को तलते हैं। तो सबसे पहले बेसन में अच्छे तरीके से कोट करना होगा और फिर हम इसे गर्मा गर्म तेल में डालेंगे। और देखिए इस तरीके से आपको ये mirchi ke pakode बना लेने हैं। सारे को आ, सारे मिर्ची के पकौड़ों को इसी तरीके से तल लेना है। इसमें बहुत ही अच्छा स्वाद आता है और बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये पकौड़े। तो बारिश के मौसम में आप इन पकौड़ों को ज़रूर ट्राई करिए, अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.